हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैरिज यानी कि विवाह से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखने वाले हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल का नाम है Goal2Success। अगर आप NET, JRF, PGT, GIC या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं Sociology से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर यहाँ से आप अपनी स्टडी कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोस के फोल्डर्स मिल जाएंगे, आप वहाँ से उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर मैचिंग वाला है, ठीक है, बुक्स हैं एंड यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी, यानी कि द मदर्स आर ब्रिफॉल्ट की बुक है, ठीक है। The history of human marriage ये वेस्टरमार्क की हो जाएगी। थर्ड पर है African system of kinship and marriage, ये रेडक्लिफ ब्राउन की हो जाएगी। एंड लास्ट है प्रिमिटिव मैरिज, प्रिमिटिव मैरिज ये जे एफ मैकलेन की हो जाएगी। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जो आर ब्रिफॉल्ट हैं, ठीक है, द मदर्स जिनकी की बुक है आर ब्रिफॉल्ट की, इन्होंने परिवार की उत्पत्ति का मातृ सत्तात्मक सिद्धांत दिया था, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, मातृ सत्तात्मक परिवार की उत्पत्ति का जो मातृ सत्तात्मक सिद्धांत है वो ब्रिफॉल्ट ने दिया था और ब्रिफॉल्ट मॉर्गन से प्रभावित थे। रेडक्लिफ ब्राउन, ठीक है, रेडक्लिफ ब्राउन ने परिहार व परिहास संबंधों की भी बात की है। ध्यान दीजिएगा, परिहार और परिहास दोनों ही संबंधों की बात रेडक्लिफ ब्राउन ने की है। और वर्गात्मक नातेदारी शब्दावली के तीन सिद्धांत दिए थे, ठीक है। वर्गात्मक नातेदारी शब्दावली के इन्होंने तीन सिद्धांत दिए थे, कौन-कौन से हैं उन्हें देख लेते हैं। पहला, उन्होंने सहोदर एकता का सिद्धांत बताया, ठीक है, सहोदर एकता का सिद्धांत। दूसरा, वंशीय एकता का सिद्धांत दिया था और तीसरा साधारण एकता का सिद्धांत दिया था। वेस्टरमार्क, वेस्टरमार्क की बात की जाए तो इन्होंने एक विवाह का सिद्धांत दिया था, ठीक है, एक विवाह का सिद्धांत वेस्टरमार्क ने दिया था। ये भी एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जा चुका है। एंड वेस्टरमार्क डार्विन का समर्थन करते हैं और ये कहते हैं कि पुरुष स्वभाव से ईर्ष्यालु रहा है, वह यानी कि जो पुरुष है वो स्त्री पर संपत्ति की तरह ही एकाधिकार चाहता है और इसे जब यानी कि जब इस इसको सामाजिक मान्यता मिल जाती है उस पर ही आगे जाकर के जो है वो कहते हैं कि एक विवाह प्रथा का जन्म हुआ। यानी कि वेस्टरमार्क डार्विन का समर्थन कहते हुए बात कहते हैं कि पुरुष पूछ सकते हैं कि इनका इन्होंने समर्थन करते हुए तर्क दिया था, ठीक है, तो डार्विन है, ठीक है। क्या कहना था कि पुरुष स्वभाव से ईर्ष्यालु रहा है और वह स्त्री पर संपत्ति के तरह ही एक अधिकार चाहता है और इसे जब सामाजिक स्वीकृति मिल जाती है, मिलने पर ही यानी कि इसको सामाजिक स्वीकृति मिलने पर ही एक विवाह प्रथा का जन्म होता है। और इनकी बात का यानी कि वेस्टरमार्क की इस बातों का समर्थन किन्होंने किया था? जुकरमैन एंड मैलिनोवस्की ने भी किया था। रेडक्लिफ ब्राउन की इस बात का समर्थन जुकरमैन और मैलिनोवस्की ने भी किया था। ठीक है, तो फर्स्ट क्वेश्चन का यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से क्रय विवाह कौन से हैं? ठीक है, क्रय विवाह बताना है इनमें से कौन सा है। ऑप्शंस में है संघर्ष, असुर, राक्षस और पैशाच। तो यहाँ पर पैशाच, ठीक है, तो यहाँ पर क्रय विवाह कौन सा हो जाएगा? असुर हो जाएगा। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, टोटल विवाह क्या है, कितने हैं? आठ हैं। ठीक है, टोटल विवाह कितने बताए गए हैं? आठ बताए गए हैं। उनमें से चार कितने हैं? प्रशस्त कोटि में आते हैं, ठीक है, और चार अप्रशस्त श्रेणी में आते हैं। तो जो असुर विवाह है, ठीक है, असुर विवाह को निम्न कोटि का विवाह बताया गया है। और विवाह, इस विवाह में जो वधु मूल्य है, यह जो विवाह है यानी कि जो असुर विवाह है वो वधु मूल्य का ही एक प्रकार है। इसमें लड़का क्या करता है, लड़के के पिता को कुछ धन देकर धन देता है और फिर उसके बाद जाके यहाँ पर इनकी शादी होती है। ठीक है, तो असुर विवाह का ये क्रय विवाह एग्जाम्पल हो जाएगा, असुर विवाह में आ जाएगा। ऑप्शन बी यहाँ पर क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने कहा है कि विवाह बच्चों के उत्पादन तथा भरण पोषण की संविदा है? विवाह को बच्चों के उत्पादन तथा भरण पोषण की संविदा किसने बताया है? ऑप्शंस हैं रेडक्लिफ ब्राउन, लेवी, मैलिनोवस्की, S C Dubey. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? मैलिनोवस्की हो जाएगा। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। मैलिनोवस्की ब्रिटिश मानव शास्त्र के जनक हैं, ध्यान दीजिएगा, ब्रिटिश मानव शास्त्र के ये जनक हैं। और मैलिनोवस्की दुर्खीम और फ्रेजर से प्रभावित थे। ठीक है, दुर्खीम और फ्रेजर से मैलिनोवस्की प्रभावित थे एंड इन्होंने सहभागी अवलोकन पद्धति से समाज का अध्ययन किया था। मैलिनोवस्की ने सहभागी अवलोकन पद्धति से समाज का अध्ययन किया था एंड ये आपके नेट के एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जा चुका है। एंड इनका फील्ड वर्क किस पर था? ट्रोब्रियंड द्वीपवासी पर इनका अध्ययन था। जादू के दो प्रकार बताते हैं, सफ़ेद जादू और काला जादू। सफ़ेद जादू जो कि अच्छे कार्यों के लिए किया जाता है, जबकि जो काला जादू की बात करते हैं वे दूसरों को क्षति पहुंचाने के लिए काला जादू किया जाता है। एंड जो धर्म है, धर्म और जादू, ठीक है, मैजिक को इन्होंने पवित्र बताया था। धर्म और जादू पवित्र है तथा विज्ञान को ये अपवित्र मानते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर इन बातों को आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी मैलिनोवस्की हो जाएगा। नेक्स्ट है, ऐसा देखा जाता है कि पश्चिम में एक व्यक्ति अपने जीवन में कई विवाह करता है, परंतु एक एक समय में उसके पास एक ही पत्नी होती है। इसे कहते हैं, यानी कि पश्चिम समाजों में एक व्यक्ति अपने जीवन में कई विवाह करता है, पर एक समय में उसके पास एक ही पत्नी होती है, इसे कहते हैं क्रमिक एकल विवाह, एकल विवाह, अनिरंतर एकल विवाह या फिर सहचर विवाह। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर? ऑप्शन ए क्रमिक एकल विवाह हो जाएगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। मैलिनोवस्की ने क्या कहा था? एक विवाह को विवाह का ही सच्चा स्वरूप बताया था कि जो एक विवाह है वह विवाह का सच्चा स्वरूप है, रहा था और आगे रहेगा भी। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, मैलिनोवस्की ने कहा था। और यहाँ पर एक विवाह की बात की जाए तो एक विवाह दो तरीके के होते हैं, यानी कि एक विवाह के दो प्रकार हैं। पहला एकल विवाह है और दूसरा क्रमिक एकल विवाह है। क्रमिक एकल विवाह में क्या होता है, व्यक्ति एक समय में एक ही विवाह करता है। ठीक है, व्यक्ति का एक समय में एक ही विवाह होता है, पर किन्हीं कारणवश जैसे कि मृत्यु हो जाती है तो उसके बाद व्यक्ति दूसरा विवाह कर लेता है। ठीक है, तो इसको ही क्रमिक एकल विवाह कहा जाता है। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस वर्ष में हिंदू विवाह अधिनियम के अंतर्गत हिंदुओं को तलाक के प्रावधान प्रदान किए गए? 1955, 1956, 1961 या फिर 1973। वर्ष पूछा जा रहा है किस वर्ष में हिंदू विवाह अधिनियम के अंतर्गत हिंदुओं को तलाक के प्रावधान प्रदान किए गए। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, 1955 हो जाएगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के अंतर्गत हिंदुओं को तलाक और न्यायिक पृथक्करण के प्रावधान प्रदान किए गए थे। ठीक है, तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, अपनी जाति के अंदर विवाह करने की अनिवार्यता को कहते हैं। ऑप्शंस देख लेते हैं, अंतरजातीय विवाह, जाति अंतर्विवाह, बहिर्विवाह या फिर बहुविवाह। तो अपनी जाति के, अपनी कास्ट के अंदर विवाह करने की जो अनिवार्यता है वो क्या कहलाती है? जातीय अंतर्विवाह। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, विशेष विवाह अधिनियम 1954 ने हिंदू विवाह के किस एक प्रावधान को प्रभावित या परिवर्तित किया है? आइए ऑप्शंस देखते हैं। बहिर्विवाह संबंधी नियम, अनुलोम संबंधी नियम, अंतर्विवाह संबंधी नियम या फिर एक विवाह संबंधी नियम। विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौवन ने हिंदू विवाह के किस प्रावधान को प्रभावित या परिवर्तित किया है? तो यहाँ पर क्या होगा, अंतर्विवाह संबंधी नियम। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा, विशेष विवाह अधिनियम उन्नीस सौ चौवन, विशेष विवाह अधिनियम जो 1872 वाला था उसका ही ये संशोधित रूप है। इस अधिनियम के अनुसार देखें तो अब किसी भी धर्म और जाति के जो व्यक्ति हैं वो एक दूसरे से विवाह कर सकते हैं। तो इसने किस एक प्रावधान को प्रभावित किया, जो अंतर विवाह संबंधी नियम है उसको प्रभावित किया है। ऑप्शन सी यहाँ पर क्या होगा, राइट होगा।
नेक्स्ट है, हिंदू विवाह के कितने प्रकार हैं? केवल एक, चार, आठ या फिर दस। तो अभी आप लोगों को बताया गया है आठ है, ठीक है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। चार प्रशस्त श्रेणी में और चार अप्रशस्त श्रेणी में आते हैं। अब कौन कौन से विवाह हैं इन्हें भी देख लेते हैं। पहला है ब्रह्म विवाह, ठीक है, पहला कौन सा है? ब्रह्म विवाह। दूसरा है दैव्य विवाह, दूसरा दैव्य हो जाएगा। तीसरा प्रजापत्य विवाह, चौथा असुर विवाह, ठीक है, चौथा क्या हो जाएगा? असुर विवाह हो जाएगा। ये चार प्रशस्त श्रेणी में आ जाएंगे। फिर अप्रशस्त या निम्न कोटि के जो निम्न श्रेणी के विवाह है उसमें आर्ष विवाह हो जाएगा, गंधर्व विवाह हो जाएगा, राक्षस विवाह हो जाएगा और पैशाच विवाह हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, हिंदू विवाह के नियम में नियम सॉरी हिंदू विवाह के निम्न में से कौन सा प्रकार प्रशस्त कोटि का विवाह नहीं कहा गया है? इनमें से कौन सा विवाह प्रशस्त कोटि या प्रशस्त श्रेणी के विवाह के अंतर्गत नहीं आता है? ऑप्शंस देखते हैं, ब्रह्म विवाह, दैव विवाह, गंधर्व विवाह या फिर आर्ष विवाह। तो यहाँ पर गंधर्व विवाह हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा, ये जो गंधर्व विवाह है इसमें हम लोग लव मैरिज का एग्जाम्पल रख सकते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर क्या होगा? राइट होगा। नेक्स्ट है, हिंदू विवाह कानून के अनुसार विवाह है। ऑप्शंस हैं एक पवित्र संस्कार, एक करारनामा, एक औपचारिक व्यवस्था या फिर एक सामाजिक कार्य। तो हिंदू विवाह कानून के अनुसार विवाह क्या है? एक पवित्र संस्कार है। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। ऑप्शन ए यहाँ पर क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। अच्छा, विवाह के उद्देश्य क्या बताए गए हैं? ठीक है, जो हिंदू विवाह है एक पवित्र संस्कार है और इसका उद्देश्य व्यक्ति को अपने धार्मिक और सामाजिक कर्तव्यों को पूरा करने के जो अवसर है वो प्रदान करना है, ठीक है, प्रदान कराना है या करना है। कपाड़िया, के एम कपाड़िया हैं, इनकी जो बुक है marriage and a family in India, book का नाम ध्यान रखिएगा, बुक भी काफ़ी बार एग्जाम में पूछी जा चुकी है एंड पूछी जाती है। Marriage and family in India, K M Kapadia की ये बुक है और इस बुक में ही इन्होंने हिंदू विवाह को एक संस्कार बताया था और हिंदू विवाह के यानी कि जो विवाह है उसके तीन उद्देश्य बताए थे कपाड़िया ने, धर्म, प्रजा और रति। धर्म, प्रजा और रति, ये उद्देश्य बताए थे। ये उद्देश्य भी एग्जाम में पूछे जाते हैं कि किसने बताए हैं या फिर क्रम में लगाने को आता है एग्जाम में, ठीक है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, अपनी पुस्तक में किसने वर्णन किया है कि वेदों में अविवाहित व्यक्ति को अपवित्र माना गया है? वेदों में अविवाहित व्यक्ति को अपवित्र माना गया है। आइए ऑप्शंस देखते हैं, K M Kapadia, A S Altekar, A M Shah या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर?
A S Altekar. Option B यहाँ पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। इनकी जो बुक का नाम क्या है, the position of women in Hindu civilization. The position of women in Hindu civilization ये इनकी बुक है जिसमें इन्होंने कहा है कि वेदों में जो अविवाहित व्यक्ति है उसको अपवित्र माना गया है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसके अनुसार विवाह एक सामाजिक व्यवस्था है जिसके माध्यम से एक बच्चे को समाज में वैध स्थान प्राप्त होता है जो सामाजिक अर्थों में वंशावली द्वारा निर्धारित किया जाता है। ऑप्शंस हैं मैलिनोवस्की, रेडक्लिफ ब्राउन, एडमंड लीच या फिर जीपी मर्डॉक। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, रेडक्लिफ ब्राउन हो जाएगा। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इनकी कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं जिसमें कि African system of kinship and marriage, क्या है, African system of kinship marriage, African system of kinship and marriage, इस बुक में इन्होंने स्ट्रक्चर की बात की है, संरचना की बात की है। कई बार बुक्स के नाम दे दिए जाते हैं एंड कॉन्सेप्ट दे पूछ लिया जाता है कि किस बुक में आ, किस कॉन्सेप्ट के बारे में उन्होंने बात की है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, African system of kinship and marriage में स्ट्रक्चर यानी कि संरचना की बात की है ब्राउन ने। एंड सेकेंड बुक है structure and function in primitive society. Structure and function in primitive society में इन्होंने फंक्शनलिज्म की बात की है, प्रकारवाद की ब्राउन ने बात की है अपने इस बुक में। एंड स्ट्रक्चर यानी कि जो संरचना है उसके दो प्रकार बताते हैं रेडक्लिफ ब्राउन। पहला बताते हैं वास्तविक संरचना और दूसरा सामान्य संरचना, ठीक है। पहला वास्तविक संरचना और दूसरा समान संरचना की ये बात करते हैं। तो यहाँ पर रेडक्लिफ ब्राउन ऑप्शन बी हो जाएगा राइट। नेक्स्ट है, किसके अनुसार विवाह स्त्री और पुरुष के पारिवारिक जीवन में प्रवेश करने की संस्था है? ऑप्शंस हैं जॉनसन, रिवर्स, बोगार्डस, हॉबेल। तो यहाँ पर विवाह स्त्री और पुरुष के पारिवारिक जीवन में प्रवेश करने की संस्था है, ऐसा कहना बोगार्डस का है, ठीक है, बोगार्डस। यहाँ पर ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, जब उच्च जाति की लड़की का निम्न जाति के लड़के से विवाह होता है तब निम्न में से यह व्यवस्था क्या कहलाती है? ऐसे विवाह को हम क्या कहेंगे? लड़की उच्च जाति की हो, ठीक है, उच्च जाति की लड़की का निम्न जाति के लड़के से विवाह जब होता है तो उसको हम क्या कहेंगे? ऑप्शंस हैं देवर भाभी विवाह, अनुलोम विवाह, प्रतिलोम विवाह या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये विवाह प्रतिलोम विवाह कहलाएगा। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, लेवरेट का अर्थ होता है देवर विवाह। यह समानता किन समाजों में पाया जाता है? किन समाजों में यह विवाह देखने को मिलता है? ऑप्शंस हैं द्विवंशीय समाजों में, मातृवंशीय समाजों में, जनजातीय समाजों में या फिर पितृवंशीय समाजों में।
तो जो लेवरेट विवाह है या लेवरेट प्रथा है या देवर विवाह है वो पितृवंशीय समाजों में देखने को मिलता है। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। लेवरेट को देवर विवाह भी कहा जाता है। इसमें क्या होता है, एक विधवा का अपने मृत पति के किसी भाई के साथ विवाह करना, ठीक है, विधवा का अपने मृत पति, जो उसका पति मर चुका है, उसके किसी भाई के साथ विवाह करना देवर विवाह या पति भ्राता विवाह कहलाता है। जब मृत पति के साथ के बड़े भाई के साथ उस उस विधवा का विवाह होता है तो ये विवाह ज्येष्ठ विवाह कहलाता है। ठीक इसके अपोजिट जब मृत पति के छोटे भाई के साथ उस विधवा का विवाह होता है तो विवाह देवर विवाह कहलाता है एंड इसको भाभी विवाह भी कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर पितृवंशीय समाज हो जाएगा, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक निम्न जाति की स्त्री का विवाह एक उच्च जाति के पुरुष के साथ होना कहलाता है। ऑप्शंस हैं प्रतिलोम विवाह, अनुलोम विवाह, एक पत्नी विवाह या फिर बहुपत्नी विवाह। निम्न जाति की स्त्री का, निम्न जाति की लड़की का विवाह एक उच्च जाति के पुरुष या लड़के के साथ जब होता है तो ऐसा विवाह क्या कहलाता है? अनुलोम विवाह कहलाता है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा वैवाहिक प्रतिबंध से संबंधित नहीं है? ऑप्शंस हैं निकटताभिगमन, बहिर्विवाह, अंतर्विवाह या फिर बहुपति विवाह। तो वैवाहिक प्रतिबंध से संबंधित नहीं है ये पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? बहुपति विवाह हो जाएगा। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ये विवाह का स्वरूप है। बहुपति विवाह क्या है? विवाह का स्वरूप है। बहुपति विवाह क्या होता है? एक स्त्री के कई पति होना, कई पति होते हैं तो उसको बहुपति विवाह कहते हैं। और ये बहुपति विवाह भी दो प्रकार का होता है। एक होता है भ्रातक बहुपति विवाह, जिसमें स्त्री सभी भाइयों की पत्नी होती है, ठीक है, भ्रातक बहुपति विवाह में स्त्री सभी भाइयों की पत्नी होती है। दूसरा है गैर भ्रातक बहुपति विवाह, इसमें सभी पति आपस में भाई नहीं होते हैं। तो ऑप्शन डी बहुपति विवाह यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, निम्न समाजशास्त्रियों में किसने हिंदू विवाह के आधारभूत उद्देश्यों में धर्म, प्रजा, रति की विवेचना की है? आइए ऑप्शंस देखते हैं। ऑप्शंस हैं I P Desai, G S Ghurye, P H Prabhu, K M Kapadia. तो आप लोगों को इससे पहले बताया जा चुका है के एम कपाड़िया। ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पर? डी राइट आंसर हो जाएगा। इनकी बुक का नाम क्या था? के एम कपाड़िया की marriage and a family in India. Marriage and a family in India में इन्होंने हिंदू विवाह को एक संस्कार बताया था। कहा था हिंदू विवाह एक संस्कार है जिसके तीन उद्देश्य होते हैं, धर्म, प्रजा और रति। ठीक है, तो ऑप्शन डी के एम कपाड़िया यहाँ पर राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट है, किसने अंतर्विवाह को रूढ़िवादी जबकि बहिर्विवाह को प्रगतिवादी कहा है? ऑप्शंस हैं G P Murdoch, Sumner and Keller, Lucy Mayer, Parsons. तो अंतर्विवाह रूढ़िवादी है और जो बहिर्विवाह है वो प्रगतिवादी है, और ये कहना समनर एंड केलर का है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसके अनुसार विवाह स्त्री पुरुष का ऐसा योग है जिससे जन्म ली संतान माता पिता की वैध संतान मानी जाती है? ऑप्शंस हैं Westermarck, मैलिनोवस्की, लूसी मेयर, जॉनसन। तो जो विवाह है वो स्त्री पुरुष का ऐसा योग है जिससे जन्म ली जो संतान जन्म लेती है वो माता पिता की वैध संतान मानी जाती है, और ये कहना है लूसी मेयर का। ऑप्शन सी यहाँ पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope ये आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.